आपके साथ मनीषा और आप देख रहे हैं Tha Orai News. नब्बे के दशक से विलुप्त हो चुके गिद्धों की हुई वापसी। लोगों में राम भक्तों के वापसी पर खुशी की लहर है। जालौन के कोंच तहसील स्थित ग्राम पनियारा में पिछले छह दिनों से एक पेड़ पर गिद्धों का झुंड देखने को मिल रहा है, जो कि एक सपने की तरह है। ग्रामीणों का मानना है कि रामायण में इनका भी एक प्रसंग था। ये भगवान राम के भक्त हैं और देश में 22 जनवरी को राम राज आने वाला है, शायद इसलिए गिद्ध भी उपस्थित हो गए हैं। गिद्धों को इस दुनिया में सफाई कर्मी के रूप में माना जाता है। बता दें कि दुनिया बनाने वाले ने दुनिया बनाते वक्त हर किसी को दस्तूर के तहत जिम्मेदारी सौंपी है। इकोसिस्टम को बनाए रखने के लिए हर एक को दस्तूर के मुताबिक जिम्मेदारी दी गई है, फिर चाहे वे पेड़ पौधे हों, इंसान हो या पशु पक्षी ही क्यों ना हो। ये सच है कि मनुष्य इस धरती का सबसे शानदार व्यक्तित्व है, लेकिन केवल इंसान से ही इस धरती का इकोसिस्टम नहीं चल सकता। नब्बे के दशक में या उससे पहले के दशकों में जिन जिन ने जन्म लिया होगा उन्होंने बड़े पंखों वाले गिद्धों को जरूर देखा होगा। खास तौर से जब आसपास कोई जानवर मर जाता था तो झुंड बनाकर गिद्ध मंडराने लगते थे। इस पक्षी का इतिहास कितना पुराना है, इसका अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है। इस पक्षी से जुड़ा प्रसंग रामायण में भी मिलता है। दरअसल जब रा, रावण देवी सीता को हरण करके आकाश मार्ग से ले जा रहा था, तब देवी सीता का विलाप सुनकर जटायु वहां पर आ जाते हैं और रावण से युद्ध करते हुए घायल हो जाते हैं। लेकिन जटायु की ये प्रजाति अपने अस्तित्व के लिए संघर्ष करती रही है। पर्यावरण में सफाई कर्मी के नाम से मशहूर गिद्धों की संख्या नब्बे दशक से खत्म हो गई थी, जो अब धीरे धीरे झुंडों में देखने को मिल रही है।
यहाँ राम है गिद्ध देखे गए हैं काफ़ी दिनों से विलुप्त थे ये तो क्या कहना चाहेंगे आप कैसे संकेत हैं?
ये तो बहुत खुशी की बात है।
हम्म।
ये भाग्य से जो है गिद्ध हमारे यहाँ आ गए। सफ़ाई कर्मचारी माने जाते हैं, प्राकृतिक सफ़ाई कर्मचारी हैं। ये जितने मिलेंगे हमारे लिए सुख है। वातावरण स्वच्छ होगा शुद्ध होगा जो है। गंदगी नहीं होगी। बहुत अच्छी बात है ये।
यहाँ।